इस्ट्रो के कमांड सेंटर को भीज़ेगा सबसे पहले आपको बता दें कि जो अंतरिक श्रीयान श्री हरी कोटा के सतीज दवन स्पेस सेंटर से छोड़ा जाएगा उसके दो हिस्से हैं पहला लांच विकल GSLV MK3 रॉकेट और दूसरा है चंदरियान टू हम आपको बताते हैं लांचिंग के बाद में GSLV MK3 रॉकेट चंदरियान टू को लेकर आसमान का सीना चीरता हुआ कुछ इस तरह से आगे बढ़ेगा यह जो ग्राफिक्स हैं उस ग्राफिक के जरी आपको समझाने की कोशिश करें आपको बताती हैं जो ग्राफिक्स इसको देखे और GSLV MK3 साथ हजार किलो वज़नी रॉकेट है और यह चंदरियान टू को अंतरिक्ष में लेकर जाएगा अगर बात की जाए तो डेल और बिटर की लॉंच के बाद में धर्टी की कक्षा से निकल कर चंदरियान टू रॉकेट से अलग हो जाएगा आपको वो भी दिखाते हैं कि किस तरह से यह होगा और इसके बाद में पेलोट का जो फेरिंग लॉंचर है वो से अलग हो जाएगा इस पेस में सफर के बाद तीसरे फेस में L110 रॉकेट भी इसके बाद में अलग हो जाएगा और इसके बाद में वो एहम पढ़ावा जाएगा जब चंद्रेयान 2 का मॉट्यूल इस रॉकेट से अलग होगा और आगे जाकर जो चांद का पैनल है जो टांद का पैनल है वो खुल जाएगा पताती है जो चांद की कक्षा है उसमें चकर लगाने के दौरान लेंडर विक्रम जो है वो अर्बिटर से अलग हो जाएगा और फिर वो अर्बिटर और लेंडर का अलग अलग काम शुरू हो जाएगा और बिटर चांद की सता को स्कैन करना शुरू करेगा जबकि लेंडर विक्रम चांद के दक्षनी दुरुप पर लेंडरिंग के लिए सही जगा को स्कैन करेगा साथी साथ चांद के जो साउथ पोल हैं उस पर सतय पर चांद बीन और लेंडर के उतरने में करीब 15 मिनिट का वक्त लगेगा और तकनी की रूप से ये लम्हा सबसे ज्यादा मुश्किल या फिर ये का जाए कि बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा क्योंकि भारत ने पहले ही किया है चलिए अब आपको इससे जुड़ी हुए और कुछ चीज़े बताते हैं ग्राफिक्स की जरिया आप इस ग्राफिक्स को देखे दिरसल जो सौफ्ट लेंडिंग है उसके लिए सही जगा मिलते ही लेंडर विक्रम चंद्रमा के दक्षनी हिस्से पर उतरेगा और सही जगा मिलना बहुत जरूरी है टाइम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा चौदा सो किलो वश्री साड़े तीन सो मीटर लंबे लेंडर में तीन पहलोड होंगे और अब इसका टास्क होगा चांद पर उतरकर रोवर को डिप्लॉय करना दिरसल लेंडर विक्रम की जो सौफ लेंडिंग है उसके बाद में लेंडर का दर्वाजा कुलेगा यह जो आपको दिखा रहे हैं यसी कि यह इसी का पूरा ग्राफिक है और इस एनिमीशन के जरीए मापको समझाने की कोशिश करें मतादे कि जो लेंडिंग है उसके बाद में रोवर प्रग्यान के निकलने में चार घंटे का वक्त लगेगा और फिर जैसे ही रोवर चांद की सतह पर पूरी तरह से डिप्लॉई हो जाएगा तो यह इंदुस्तान के लिए तहासिक लंभा होगा और फिर प्रग्यान नाम का यह रोवर वैग्यानिक परिक्षरों के लिए चांद की सतह पर जाएगा.